सब्सक्राइब करें वाहिंद्रा गुरू यूट्यूब चानल को अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि आपको सारे वीडियो का अलर्ज मिलता रहें थैंक यू करते हैं स्वागत उनका बढ़ते हैं इस सेशन में and yes let's look upon to the first event जो घटा था 1970 1970 1970 के दशक में 22 अप्रेल का ही दिन था जब पहली बार अर्थ डे अब्सक्राइब किया गया था जैसा कि विल्कुल मैं भी अग्री करेंगी आज हम बना रहे हैं विशुभर में अर्थ डे और इस अर्थ डे की शुरुआत हुई थी 1970 से 22 अप्रेल के ही दिन जी हां 22 अप्रेल अर्थ डे मनाया जाता है और यह एक्जाम पॉइंट अव्यू से बहुत इंपोर्टेंट है तो आज का थीम क्या है चलिए जान लेते हैं इन्वार्मेंटल एंड क्लाइमेट लिटरसी जो हमारा थीम है अर्थ डे का यह एक्जा करें 2017 की बात करें 2017 का थीम है इन्वार्मेंटल एंड क्लाइमेट लिटरसी चलिए let's proceed to the next part देखते हैं जन्मेदिन किसका मनाया जाता है 22 अप्रेल के ही दिन तो yes Mr. Vladimir Lenin 1870 was the year and very same day 22nd April के ही दिन जन में व्लादमीर लेनिन का आज जन हुआ था तो इनके बारे में हम क्या ज प्रेक्शनिन का कुछ होई नहीं सकता व्लादमीर लेनिन ही थे जिनने संस्थापक थे Soviet Union के तो बिल्कुल स्टैबलिश किया था Soviet Union को Soviet Union से हम सभी वाकिफ है तो इसके तुरू हम यह याद रख सकते हैं कि व्लादमीर लेनिन कौन थे चलिए बढ़ते इसी के साथ question answer sessions की त question and here it is for which of the following wars or rewards did J.B. Mallesan say this there has never been a war whose result was so permanent and so vast निमलिकित में से किस युद्या विद्रो के लिए J.B. Mallesan का ये कहना था कि ऐसा युद्ध कभी नहीं हुआ जिसका परिनाम इतना स्थाई और इतना विशाल था option A. Battle of Plassey, B. Battle of Buxer, C. Battle of Vandivers and D. Revolt of 1857 तो चलिए जानते हैं इसका answer क्या है जी हाँ इसका answer है B. Battle of Buxer battle of Buxer 1764 में लड़ा गया था इसके joint forces Muslims थे और दूसरे side Britishers थे under the leadership of Britishers Munro के leadership के under में Muslims जो joint forces थे वो हार गय थे चलिए जान लेते हैं joint forces में थे कौन शा आलम थे, दूसरे सुजाओ दला थे और तीसरे थे आपको आलम शा चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की तरफ और ये रहा अगला question Who brought Ashoka's pillar to Delhi? अशोक स्तम किसके द्वारा दिल्ली लाया गया था? जी हाँ, शेर्शासूरी, नमबर B है फते सिंग, नमबर C है पिरोस्ता तुगलक या पिर नमबर D है बलबल तो चलिए बढ़ते हैं इसके answer की तरफ किसका answer क्या था? जी हाँ, answer C पिरोस्ता तुगलक, तुगलक डानिस्टी के third ruler थे जिनको अपनी अस्तित्व, अपनी personality जो उनको अपना personality established करने में बहुत समय लगा विकॉज इनके द्वारा, थे बाए के द्वारा थे सबकुछ खराब कर दिया था, महम्मद बिन तुगलक ते सबकुछ खराब कर दिया था, क्यों? क्योंकि अँए कुछ पांच जो नका blunder था, उसके थूख सबकुछ खराब to the next question. Kapila was the earliest exponent of Kapila Sarvapratam Pratipadak कहां के थे? जी हाँ, option है आपका Samakhya School, B है Vashaka School, C है Mimansa School, या पी D है Vidanta School. चलिए बढ़ते हैं इसके answer की तरफ. जी हाँ, option A Samakhya School इसका answer है. बिलकुल तो अगर बात करें Samakhya School की या Samakhya School की, so definitely Kapila earliest exponent यहीं के थे. बढ़ते हैं इसी के साथ to the next question. Who among the following has been included in the list of world's 50 greatest leaders by Fortune magazine who are transforming the world and inspiring others to do the same. Fortune पत्रिका की विश्व के सबसे प्रभावशाली पचास नेतरत्व करताओं की सूची में निम्नमेसिक किसे सम्मिलित किया गया है जिन्होंने दूसरों को प्रेडित किया और विश्व को बदलने में महतपून भूमिका अदा की option की तरफ बढ़ते है अरुंधती भटाचारिया बी नरीन दारु वाला या फिर C. वनिथा नरायन या फिर D. ऊशा संग्वन तो चली देखते है अनशर क्या है जी हां आरुंधती भटाचारीया बीचारीय अरुंधती भटाचारीया के अगर मान बात करेंगे तो पुत्र शहर की स्थापना किसने की थी यहां अशोका उद्दाइन अजाग शत्व याकर बिंभी साथ चलिए एंसर की तरफ बढ़ते हैं वी उद्दाइन इस दा एंसर उद्दाइन जो थे वो हर्यांकर डानेस्टी को बिलॉंग करते थे और इन्हों ने पाटली पुत्र सि अगरे हैं हम हरी सेना दा ऑफ्र फेमस प्रयाक प्रिशस्ती एड़न दा कोड़ विच गुपता रूलर हरी सेन जो प्रसिद्ध प्रयाक प्रिशस्ती के लेखकति किस गुपता शासक के दरबार में थे चंद्रगुपत विक्रमाधित्या, सकंद्रगुपता, समुद्रगुपता या भी कुमारुपता वन तो डेफिनिटली गुपता डाइनस्टी का एक अच्छा खासा वीडियो भी मैंने शेयर किया है तो इस क्वेस्टन का आंसर कंडिडेट्स को एज आज आना चाहिए और समुद्रगुपता जिनको हम नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से ही जानते हैं नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से मियंगे मिन्के त्रोगों में से किसके अतिरिक सभी जनत रोग है A. typhoid B. jaundice C. mumps D. influenza So definitely the right answer here it is option number 8 typhoid Typhoid is the right answer बिल्कुल क्योंकि अगर बात करें यहां पर सारी कि सारी diseases वाइरस से होती है बढ़ टाइफ़ाइट की बात करें तो bacteria से होने वाली है bacterial disease है typhoid चलिए बढ़ते इसी के साथ to the next question Accumulation of nitrogenous waste products in the blood is an indication that the रक्त में nitrogenous अपश्टी उत्पादों का संचय एक संकेत है किस चीज़ का है जानेंगे A. heart is not functioning B. kidneys are not functioning properly C. lungs are functioning D. liver is not functioning चलिए बढ़ते हैं answer की तरफ जब देखते हैं इसका answer क्या है जी हां answer B is the right answer kidneys are not functioning properly that means गुर्दे ठीक से कारी नहीं कर रहे हैं definitely कहीं न कहीं waste products की बात आ जाती है so waste products में kidneys का रोल ही आ जाता है हमारी human body से तो इस particular question का सही answer है option B that is kidneys are not functioning properly या गुर्दे ठीक से कारी नहीं कर रहे हैं बढ़ते इसी के साथ to the next question normal human adult male has सामान या व्यस्क पुरुष में क्या होता है A. 10 gram of hemoglobin या पर 100 gram of blood B. 8 gram of hemoglobin या पर 100 gram of blood C. 18 gram of hemoglobin या पर 100 gram of blood या पर D. 14 gram of hemoglobin या पर 100 gram of blood चलिए बढ़ते हैं answer की तरह बढ़ते हैं और ये रहा सही answer that is option number D 14 gram of hemoglobin per 100 gram of blood बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल ये कहीं न कहीं calculations है हमारे blood में hemoglobin present होने का हर 100 g blood में 14 g hemoglobin पाया जाता है एक normal human adult में बढ़ते इसी के साथ to the next question Antibiotics are administered in the certain diseases with object 2. Antibiotic दवाएं कुछ बिमारियों में किस उदेश से दी जाती है A. Produce toxins against bacteria B. Stimulate production of white blood cells are fighting the diseases C. Invit the growth of bacteria D. Stimulate the production D. Stimulate the production of antibiotics that means if we talk about antibiotics then it can only be given to any disease and that disease is being given to us option number C that is inhibit the growth of bacteria that means to stop the growth of life so stoppage antibiotics are given to any disease so option number C is the right answer with this question we will end up this session do not forget to click on the like button before getting offline comment and tell us tell us more improvisation so that we can work upon it and yes video share